हेलो फ्रेंड्स तो आप लोग कैसे हो? उम्मीद करती हूँ अच्छे से होंगे। तो दोस्तों, आज मैं फिर आप लोग के साथ अच्छी अच्छी और एकदम न्यू किचन टिप्स शेयर करने वाली हूँ, जिसको आजमा के आप अपनी ज़िंदगी आसान कर सकते हैं, घंटों का काम मिनटों में कर सकते हैं साथ साथ पैसे की भी बचत कर सकते हैं। तो दोस्तों, आप देख सकते हो यहाँ पे न्यूज़पेपर भी है और ये एक छोटा सा पीढ़ा है। पीढ़ा सबके घर में लकड़ी का कुछ सामान पर बचा रहता है, टेबल वगैरह सब जो रहते हैं, कुर्सी वगैरह सब कुछ भी हो सकता है, फर्नीचर वगैरह सब जो पुराने हो जाते हैं, टूट टूट जाते हैं, कहीं कोने में पड़े रहते हैं तो उसका भी इस्तेमाल कर सकते हो। साथ ही साथ यहाँ पे ये घर के, घर का ही पावदान है, इसको ऐसे करके बनाया है पुराने कपड़े से, या फिर ऐसी मैट भी आप ले सकते हो इस काम के लिए। तो दोस्तों सिलेंडर जहाँ रखाता है फ्लश वगैरह सब पे तो वहाँ पे एक देखोगे दाग लग जाता है, जिसे साफ़ करने की परेशानी से आप इस ट्रिक को अपना के मुक्त हो जाओगे। तो इस जगह मेरा सिलेंडर रखाता है तो मैं हमेशा यही काम करती हूँ, क्योंकि ये वेस्ट फर्नीचर का पीढ़ा बना हुआ है तो इसके ये रखने के बाद मैं इसके ऊपर सिलेंडर रखती हूँ। दोस्तों दूसरे जगह ये मैट रख दिया है और ये पेपर रख दिया है, न्यूज़पेपर। इस तरह से सिलेंडर रखने से होगा ये कि जहाँ सिलेंडर हम रखते हैं वहाँ पे गंदे पीले दाग धब्बे लग जाते हैं, जिससे हमें रगड़ के रोज़ साफ़ करना पड़ता है। तो वो परेशानी से आपको इस ट्रिप को अपनाओगे तो मुक्ति मिल जाएगा, साफ़ करने की झंझट नहीं रहेगी दोस्तों। और आप इसका भी इस्तेमाल कर सकते हो जहां आप सिलेंडर रखते हो। और इससे होगा क्या, इस मैट से आप आसानी से ईजिली, ये देखिए मैं दिखा दे रही हूँ, आराम से आसानी से आप दूसरे रूम से किचन इस तरह से खींच के, अगर कोई जेंट्स वगैरह नहीं है और सिलेंडर ख़त्म हो गया है तो आसानी से इसको आप खींच के सिलेंडर को किचन तक ले जा सकते हो दोस्तों। बहुत ही ईजिली ये चला जाएगा, तो आप टेंशन मत कीजिए कि सिलेंडर ख़त्म हो गया, जेंट्स नहीं है, सिलेंडर उठाने में भारी हो रहा है तो लेडीज़ नहीं ले जा सकती है। इस तरह से आप खींच के आराम से इसको एक जगह से दूसरे जगह ले जा सकते हो। तो आई होप दोस्तों आपको ये ट्रिक्स पसंद आया होगा सिलेंडर रखने का और सिलेंडर को ईजी से एक रूम से किचन रूम तक ले जाने का। तो एक लाइक का बटन ज़रूर दबा दीजिएगा इस यूज़फुल किचन टिप्स के लिए। दोस्तों आप देख सकते हो मेरा गैस का फ्लेम अभी बहुत हाई है, तो हाई फ्लेम पे मैंने ऑयल को करका लिया है। और उसके बाद हम क्या करेंगे, अब गैस का फ्लेम एकदम लो टू मीडियम, जितना कम हो सकता है कम कर दीजिए। टू मीडियम पे आप सारे काम कीजिए। तो इसमें मैं पहले जीरा डाल दे रही हूँ।
मिर्ची डाल दे रही हूँ। जो जैसी सब्ज़ी मुझे माँ को खानी है वैसी मैं बना रही हूँ। इसमें तेज पत्ता डाल दे रही हूँ। तो आप बोलोगे कि ये क्या कर रही है मेरी दोस्त? तो ये एक घरेलू टिप्स है दोस्तों। पहले गैस का फ्लेम बहुत ही ज़्यादा हाई था और जब हम ये प्रोसेस कर रहे हैं तो गैस का फ्लेम बहुत ही बहुत ही कम है दोस्तों। अब जो मैंने सब्ज़ी काटी थी वो इस पर दे रही हूँ मैं। दोस्तों, फ़ौरन देने के बाद मैं सब्ज़ी इसमें दे दी हूँ एकदम लो टू मीडियम गैस पे ही ये काम करना है। लो टू मीडियम पे इसलिए काम करना है दोस्तों, ये अगर हम इस तरह से काम करेंगे ना तो जो आप देख सकते हो यहाँ पे छींटे वगैरह कभी कभी हम इसमें बहुत हाई फ्लेम पे, हाई फ्लेम हमारा रहता है और हाई फ्लेम पे हम फ़ोरन वगैरह सब जलाते हैं, सब्ज़ी उसी हाई फ्लेम पे देते हैं तो क्या होता है अगल बगल जो किचन का हमारा है, दीवालों पर इस तरह इधर उधर पूरा और गैस पे भी बेसिकली पूरा छींटा पड़ जाता है, जिससे देखने में बहुत गंदा लगता है और इस तरह से क्या होता है, एक गंदगी फैल जाती है और फिर कॉकरोच चींटी आना तो मामूली सी बात है दोस्तों। तो जब आप गैस का फ्लेम हाई करके तेल गरम कर लोगे, उसके बाद आप एकदम लो टू मीडियम गैस कर दीजिएगा, फ़ौरन सब दीजिएगा, इससे छींटा नहीं उड़ेगा, चारों तरफ़ फैलेगा नहीं छींटा। फ़ौरन वगैरह देने के बाद, सब्जी वगैरह सब देने के बाद आप गैस का फ्लेम कम ही रखिएगा और इस स्टेज पे क्या कीजिएगा, आप जो है थाली लगा दीजिएगा। इस ट्रिक से आप सब्जी बनाओगे ना, किसी चीज़ की भी सब्जी, तो आपकी सब्जी बहुत ही टेस्टी बनेगी, उसका जो फ्लेवर होगा, उसका जो स्वाद होगा बहुत ही निखर के आएगा, साथ ही साथ गैस की बचत होगी। तो इस ट्रिक से आप बनाइएगा, उसके बाद पाँच मिनट हो जाएगा तो गैस का फ्लेम जैसे आप बनाते हो सब्जी भून भान के, तो मीडियम और तेज करके फ्लेम करके आप सब्जी बना लीजिएगा। लेकिन शुरू में पहले आप यही काम कीजिएगा, देखिएगा दोस्तों कि आपका जो सब्जी का टेस्ट है वो निखर के आया है, सब्जी का स्वाद ही दूसरा है। तो ये बहुत ही अच्छी घरेलू टिप्स है। और लो टू मीडियम पे अगर हम कोई भी दाल सब्जी बनाते हैं तो उस खाने में बहुत ज़बरदस्त रहता है और गैस की बचत होती है। तो आई होप आपको ये टिप्स पसंद आई होगी, सब्जी दाल वगैरह जो भी चावल सब है बनाने का, तो एक लाइक का बटन ज़रूर दबा दीजिएगा दोस्तों। तो यहाँ पे कैंडल है, अक्सर घरों में कैंडल हम जलाते हैं कहीं पे भी, तो क्या होता है कि कैंडल को लगाते हैं कहीं पे भी, अगर मान लीजिए ऐसे करके हम लगा रहे हैं इसको, तो ये पूरा चू के पूरा पिघल के क्या होता है यहाँ वहाँ लग जाता है। कहीं पे भी आप लगाइए तो फिर दिक्कत हो जाता है, उसको साफ करने की परेशानी भी हो जाती है, या फिर समटाइम्स आप इसको कहीं लेके जाते हो हाथों में उठा के, कहीं भी आप एक जगह से दूसरी जगह ले जाओगे तो फिर दिक्कत होती है। तो इसका एक बहुत ही जुगाड़ लगाया है, बहुत ही देसी जुगाड़, उम्मीद है आपको ये पसंद आएगा। तो दोस्तों ये दिया है, तो दिया में करना कुछ नहीं है, बस ये देखिए इस तरह से थोड़ा सा पीछे हमें पिघला के उसके बाद ऐसे स्टैंड कर देंगे दोस्तों। कहीं भी आप इसको फिर रखोगे तो ये पिघल पिघल के क्या होगा कि इसमें गिर जाएगा, कहीं लगेगा भी नहीं और गंदगी साफ़ करने की फिर परेशानी नहीं होगी। और ये ईज़िली एक जगह से दूसरे जगह आप उठा के ले जा सकते हो, फिर कोई परेशानी नहीं है, टेंशन नहीं है। ये देखिए, और एकदम ये सेफ़ है, एकदम कोई भी इससे नुकसान नहीं है, साइड इफ़ेक्ट नहीं है। तो I hope आपको ये मोमबत्ती जलाना है किस ट्रिक से, तो ये ट्रिक आपको पसंद आए। तो दोस्तों, जब हम छोटे बच्चों को खाना देते हैं तो खाना इस ट्रिक से दीजिए, क्योंकि बच्चे हैं वो तो हमेशा नीचे बैठ के नहीं खाएँगे। वैसे तो भोजन नीचे आसन लगा के ही करना चाहिए, जो बड़े हैं बिस्तर पे नहीं करना चाहिए। लेकिन बच्चे का क्या है, बच्चे कहीं पे भी टेबल पे, चेयर पे, बिस्तर पे, खासकर बिस्तर पे बैठ के और टीवी देखते हुए खाते हैं तो क्या होता है, हमारा बेडशीट वगैरह सब जो बिस्तर होता है वो गंदा हो जाता है। तो उसके लिए एक बहुत छोटी सी टिप्स है। देखिए, न्यूज़पेपर सबके घरों में रहता है, अगर न्यूज़पेपर नहीं है तो आप जो वेस्ट पेपर है उसका भी इस्तेमाल कर सकते हो, या जो पुराना कपड़ा है जो आपका काम का नहीं है कॉटन का, तो उसको भी आप बच्चे को खाना देने से पहले बिछा सकते हो, जितना दूर में वो खाएगा। तो मेरे पास ये पेपर है, फ़िलहाल मैं पेपर से ही ये आपको ट्रिक्स बता रही हूँ। तो पेपर आप बिछा दीजिए जहाँ बच्चा खाएगा बिस्तर पे। विशेषकर छोटे बच्चे जो दो से तीन, चार साल, पाँच, छः साल के बच्चे होते हैं, वो बिस्तर पे ही खाते खाते अपना कार्टून वगैरह सब इंजॉय करते हैं। तो दोस्तों, आप इस ट्रिक को ज़रूर फॉलो कीजिएगा। आपको बेडशीट में जो गंदगी लग जाती है, कुछ भी खाना वगैरह सब गिर जाता है, चिपचिपा हो जाता है, मैला कुचा देखने में अच्छा नहीं लगता और इसे चींटी वगैरह मक्खी भी आते हैं। तो इस ट्रिक को अपना के एकदम चुटकियों में आप ये काम बेडशीट को साफ़ करने का काम कर सकते हो दोस्तों। तो इस तरह से आप पेपर बिछा दीजिएगा जब बच्चे खाएँगे, या फिर आप कोई भी पुराना कॉटन नीट और क्लीन कपड़ा ले लीजिएगा, किसी तरह की साफ़ सुथरा कपड़ा। और जब बच्चे आराम से बैठ के पूरा फूड फिनिश कर ले अपना, तो आराम से ये जो बर्तन में खा रहे हैं, बर्तन वहाँ पे रख के पानी वगैरह जहाँ बर्तन साफ़ होता है वहाँ रखने के बाद आप आराम से जो भी गिरा होगा न्यूज़पेपर और कपड़े पे बिछाया हुआ कपड़े पे, तो आराम से आप न्यूज़पेपर ऐसे फोल्ड करके झाड़ दोगे वो अनाज और इसको फोल्ड करके रख दोगे। अब दोबारा जब बच्चे खाएँगे तो यही टिप्स अपना सकते हो। कपड़े को भी आप इसी तरह से इस्तेमाल कर सकते हो दोस्तों। तो I hope आपको ये टिप्स बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगा होगा। अगर आप ये टिप्स पहले से फॉलो कर रहे थे तो मुझे कमेंट बॉक्स में लिखिएगा कि ये टिप्स कैसा है। दोस्तों, अगली टिप्स गर्म चीज़ों को लेके है। तो जब भी कभी घर में हम गर्म पानी करते हैं, गर्म दूध करते हैं, या फिर कढ़ाई में सब्जी वगैरह सब बनाते हैं, तसली में चावल वगैरह सब बनाते हैं, तो आप देखिएगा छः से सात घंटा ये सारी चीज़ें क्या होती है, गर्म रहती है। गर्म पानी सब एकदम गर्म रहता है, ठंडा होने में इनको टाइम लगता है। तो आप इसका सदुपयोग कैसे कर सकते हैं?
दोस्तों, जब भी आप बच्चे को खाना वगैरह सब देते हो तो क्या कि जैसे दूध रोटी हुआ, दूध हुआ पिलाते हो, दूध पिलाते हो, दाल चावल हुआ, कुछ भी तो ये सब सारी खाना बनाने के बाद ये सब सारी सामग्री क्या रहती है, एकदम गर्म रहती है। तो उसके ऊपर का जो ढक्कन है दोस्तों, आप क्या कीजिएगा, जिसमें आप बच्चे को खाना दे रहे हैं वो बर्तन फिलअप करके आप उस ढक्कन में रख दीजिएगा। इसके बाद इसको आप कवर कर दीजिएगा। पाँच से दस मिनट आप छोड़ देंगे ना, क्योंकि गर्म खाना बच्चे लोग खाते हैं, कुछ भी दें, दूध वगैरह खाना जो भी हो, पानी वगैरह तो गर्म देते हैं बच्चों को। तो इस तरह से आप गर्म करके ढक्कन लगा के दस मिनट रखिए, उसके बाद आप बच्चे को खाना दीजिए। तो इससे क्या होगा कि एक तो आपका फ्यूल की बचत होगी, गैस जलाने की आवश्यकता नहीं रहेगी, क्योंकि सामग्री हमने बच्चों को इस ट्रिक से गर्म करके दे दिया है दोस्तों। तो आई होप आपको ये ट्रिक पसंद आई होगी। दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हो चेन है, कभी-कभी चेन ख़राब हो जाती है, चाहे वो पेंट की हो, चाहे वो जैकेट की हो, स्कूल बैग की हो या फिर पर्स की चेन वगैरह सब काम करना बंद कर देता है। तो इसके लिए एकदम देसी जुगाड़ है दोस्तों। तो ये कैंडल है, कैंडल जहाँ से चेन काम नहीं कर रहा है ना, आप वहाँ पे रगड़ दोगे इस तरह से, आप वीडियो में देख रहे होगे हल्का हल्का से, ये देखिए ऐसे करके आप रगड़ दोगे। ये तो नई कैंडल है और जो दीपावली में बची कुची कैंडल रहती है ना, तो आप रख सकते हो उसको स्टोर करके। देखिए इस तरह से आप ऊपर तक इसको ऐसे करके पूरा चेन में दोनों साइड अगर आप रख दोगे ना, नई कपड़े होते हैं ना चेन वाली, तो वो ईज़िली काम करते हैं, फ्रीली काम करते हैं। लेकिन जब ये पुराने हो जाते हैं तो थोड़ा सा चेन की दिक्कत आ जाती है। तो ये एकदम मोमबत्ती रगड़ने से आपका जो भी बैग का हो, कपड़े का हो, जैकेट का हो, ईज़िली से ये लॉक हो जाएगा, फ्री हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं आएगा। तो मोमबत्ती से एक बार आप ज़रूर काम कीजिएगा, इस तरह से चेन वगैरह ख़राब हो जाए आपको हंड्रेड परसेंट रिजल्ट मिलेगा। ये आजमाया हुआ ट्रिक है दोस्तों। तो दोस्तों ऑरेंज खाने के तो बहुत सारे फ़ायदे हैं आज, लेकिन हम इन छिलकों की बात करेंगे। तो आप क्या कीजिएगा कि जब ये छिलके बहुत ज़्यादा हो जाए तो इनको आप कड़कती धूप में एकदम सुखा लीजिएगा। एकदम सुखाने के बाद आप इसको मिक्सी के जार में एकदम पाउडर बना लीजिएगा। उसके बाद आप एयर कंटेनर डब्बे में इसको फिलअप करके चेहरे पे, स्किन में, कहीं भी बॉडी में स्किन की समस्याओं को ये दूर करता है दोस्तों। तो आप कहीं भी रैशेस वगैरह हो, कहीं भी दाग धब्बे हो, झुर्रियाँ हो, तो उधर बस पानी मिला के आप लगा लीजिएगा। तो अगर आपको ज़्यादा रिजल्ट अच्छा चाहिए तो दोस्तों आप क्या कीजिएगा, इसमें थोड़ा सा आप मुल्तानी मिट्टी मिला लीजिएगा। उसके बाद ये पाउडर और थोड़ा सा पानी मिला के एक फेस फेस पैक बना लीजिएगा। उसके बाद आप चेहरे पे लगा के पंद्रह मिनट रख दीजिएगा। उसके बाद ठंडे पानी से धो के उसके बाद जो आप भी लगाते हो क्रीम वगैरह वो लगा लीजिएगा तो आपका जो फेस है अंदर से चमक दमक उठेगा, एकदम सॉफ्ट हो जाएगी स्किन, एकदम जो झुड़ियाँ झाड़ी सब है, एकदम डेड स्किन है, जो दाग धब्बे हैं एकदम छूट जाएगा। तो लेकिन आज हम इसका क्या करेंगे, बदबू हटाने में इसका इस्तेमाल करेंगे। तो इसको हम कितना भी धोए मिक्सी के जार को, तो इसमें क्या होता है, थोड़ी सी कहीं ना कहीं गंदी स्मेल आती है, क्योंकि बार बार इसको हम इस्तेमाल करते हैं। तो दोस्तों करना कुछ नहीं है, इसमें सारे मिक्सी के जार में हम सारे ये छिलके दे देते हैं। उसके बाद इसको ढक्कन लगा के बस दो तीन राउंड इसको घुमा देते हैं। दोस्तों इसको घुमा लिया है, देखिए ये ईजिली जैसे ही खुला है दोस्तों, इसकी सुगंध इतनी अच्छी आ रही है एकदम, आ, मतलब क्या बोलूँ कि इतना इसका स्मेल इतना अच्छा होता है दोस्तों, बहुत ही लाभकारी है। इसके बाद आप क्या कीजिए, इस पेस्ट को आप निकाल लीजिए, चेहरे पे थोड़ा सा रगड़ लीजिए, मुंह साफ कर लीजिए। इससे क्या होगा, इस ट्रिक से जो आपकी मिक्सी है कितना भी आप साफ करते हैं तो एक दुर्गंध बदबू सब आता है, वो नहीं आएगा। इसके बाद आप इसको गर्म पानी से धो लीजिए, ज़्यादा रगड़ने की भी आवश्यकता नहीं है। तो ये आपका जो मिक्सी का जार है एकदम गंदी स्मेल से फ्री हो जाएगा। तो दोस्तों आपको ये टिप्स कैसी लगी, आज की जितनी भी घरेलू किचन टिप्स थी आपको कैसी लगी? अगर अच्छी लगी तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा और चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब किए बिना मत जाइएगा। तो जब तक ऐसे यूज़फुल टिप्स से मिलती हूँ तब तक आप खुश रहिए, आबाद रहिए, मुस्कुराते रहिए और इन सारे यूज़फुल किचन टिप्स को आजमा के अपनी ज़िंदगी आसान कीजिए। Bye bye, take care.